इस वक्त की बड़ी खबर राजनीती के अपराधी करण पर सुप्रिम कोड का बड़ा आदेश सभी राजितिक दलों को ये कहा कि जो राजनेता जिनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड सोशल मीडिया पर डाला जाए पब्लिक प्लाटफरम पर डाला कि आखर इस राजनेता को उमीदबार क्यों बनाया गया तिकेट क्यों दिया गया ये बड़ा आदेश सुप्रिम कोड की तरफ से राजनेतिक दलों को दिया गया है कारण है कि वो दागी को टिकट दे रही है किसी एक गैर दागी आजमी को टिकट नहीं दे रही है इसके अलावा सुप्रीम कोट नहीं ये भी कहा है ये पूरा का पूरा जो हमारा ओर्डर है इसके कंप्लाइंस कराना एलक्शन कमिशन की जिम्मेदारी है यद कोई political party सुप्रीम कोट के इस judgment का compliance नहीं करती है तो उसको contempt आप सुप्रीम कोट माना जाएगा ये आपने आपने बहुत ही अतिहासिक फैसला है आज तक ये ऐसा कभी नहीं हुआ अब ये पहली बार हो रहा है कि जो राजनी चीक दल अपराधियों को ठिकट देंगी और उसका विस्तित ब्योरा, electronic media, print media और social media में प्रबिस नहीं करेंगी उसको सुप्रीम कोट का contempt माना जाएगा अब ये बाराधियों के लिए या सारे कंडिडेट के बारे में बताना पड़ेगा अगर पॉलिटिकल पार्टी का कोई कंडिडेट ऐसा जिसके खिलाब कोई F.I.R. नहीं है कोई दाग नहीं है, कोई उसके खिलाब कोई अपराध नहीं है तो सिंपल एक लाइन लिख देना है कहां उसके खिलाब कोई अपराध नहीं है अगर किसी के खिलाब बहुत सारे मामले है तो उसका बाकाइदा ये 5-year नंबर, ट्राइल की स्टेज, चार्जेज फ्रेम हुआ की नहीं हुआ, ये पूरा वेवरा, इलेक्शन कमिंशन को बताना पड़ेगा, फेस्बुक ट्विटर पे डालना पड़ेगा, और इलेक्ट्रो उमीदवार बनाये जारे, उनका पूरी डीटेल, उनका पूरा रिकॉर्ड, सोशल मीडिया पर, ट्विटर के जरीए, फेस्बुक के जरीए, अख़बारों को दिया जाएगा, इलेक्ट्रोनिक मीडिया को दिया जाएगा, इस तरह का आदेश सुप्रिम कोट की तरफ से उमीदवार बनाया गया है, उसके खलाब जो भी केस है, उसको देखते हुए आखर टिकेट क्यों दिया गया है, ये वज़ा भी बाकायदा बतानी होगी, तो ये बड़ा आदेश, राजनीती के अपरादी करण पर सुप्रिम कोट की तरफ से सभी राजनीतिक दलो को, ये क कुछ जानते हुए आखर आपने उमीदवार को टिकेट क्यों दिया, इसे उमीदवार क्यों बनाया गया, ये वज़ा भी बताने का आदेश सुप्रिम कोट की तरफ से राजनीतिक दलो को दिया गया है, सुप्रिम कोट ने चार चुनावों का जिक्र भी किया, उन्होंने क कि पिछले चार चुनाव में बड़ी संक्या में ऐसे नेताओं को टिकेट दिये गए, जिनके क्रिमिनल रिकॉर्ड रहे हैं